Hello students, welcome to Gaining Knowledge. आज की क्लास में हम पढ़ेंगे Biodiversity कंजर्वेशन, जिसमें हम पढ़ेंगे कि why should we conserve biodiversity, हमें Biodiversity को क्यों कंजर्व करना चाहिए। तो Biodiversity को कंजर्व करने के लिए यहाँ पर तीन कैटेगरीज जो हैं वो बना दी गई हैं, जिसमें पहली जो कैटेगरी है वो है Narrow Utilitarian, दूसरी है Broadly Utilitarian और तीसरी है Ethical. सो सबसे पहले आएगा Narrow Utilitarian. तो Narrow Utilitarian का मतलब हो गया कि छोटे लेवल पर हमें Biodiversity को कंजर्व करने की क्यों ज़रूरत है, है ना, क्या ज़रूरत है। तो सबसे पहले इसमें आएगा कि हमें जो नेचर से है वो डायरेक्ट इकोनॉमिक बेनिफिट्स मिलते हैं, जैसे कि फूड, हमें फ्रूट्स, वेजिटेबल, पल्सेस, सीरियल्स, इतनी सारी चीज़ें जो हैं वो हमें मिलती है, तो इनसे भी हमें इकोनॉमिक बेनिफिट होता है। फायरवुड मिलती है इनसे हमें, ठीक है, फाइबर मिलता है, कंस्ट्रक्शन मटेरियल मिलते हैं, जैसे फर्नीचर जो होते हैं वुड से बने हुए, उनसे जो है फ़ायदा होता है हमें, ठीक है। इंडस्ट्रियल बेनिफिट्स यानी इंडस्ट्रियल प्रोडक्ट्स में जैसे कि रेजिन्स आ गए, टैनिन्स आ गए, ठीक है, परफ्यूम्स हैं, डाइज हैं, इतनी सारी चीज़ें, इतने प्रोडक्ट्स जो हैं वो हमें इनसे मिलते हैं, तो उससे भी इकोनॉमिक बेनिफिट होता है हमको। और बहुत सारी मेडिसिन जो हैं वो भी हमें मिलती हैं इनसे, तो इतने सारे जो हैं वो हमें डायरेक्ट इकोनॉमिक बेनिफिट्स हमें मिलते हैं, तो इस वजह से इनको कंजर्व करने की हमें ज़रूरत है। इसके साथ में ही 25% से भी ज़्यादा जो ड्रग्स बनती हैं वो प्लांट से बनती हैं, मतलब ऑल ओवर द वर्ल्ड अगर हम बात करें तो 25% प्लांट जो होते हैं, यानी 25% से भी ज़्यादा बोल लो, प्लांट जो हैं उनसे मेडिसिन्स बनती हैं, तो ये कितना बड़ा बेनिफिट हमें मिल रहा है इनसे, ठीक है। इसके साथ में यहाँ पे एक और पॉइंट है कि 25,000 स्पीशीज़ जो है प्लांट्स की जो कंट्रीब्यूट करती हैं ट्रेडिशनल मेडिसिन्स में, यानी वहाँ से हम बहुत सारे ट्रेडिशनल लेवल पे मेडिसिन्स बनाते हैं, उसमें 25,000 स्पीशीज़ प्लांट्स की कंट्रीब्यूट करती हैं। और इसके साथ में अगर हम और बात करें तो अभी भी अगर हम जैसे रेन फॉरेस्ट वगैरह में जाएं तो वहाँ पर इतनी सारी डिफरेंट डिफरेंट स्पीशीज़ होंगी जिनके बारे में अभी हमें नॉलेज ही नहीं है, जिनको एक्सप्लोर करना अभी भी बाकी है, क्या पता हमें उनसे कितनी और भी मेडिसिन्स मिल जाएं। तो इस तरह से हमें नेचर की जो ये डाइवर्सिटी है इससे इतने सारे बेनिफिट्स मिलते हैं, तो इसलिए हमें ज़रूरत है इनको कंजर्व करने की। सो, और क्या रीज़न है जिससे हमें Biodiversity को कंजर्व करना पड़े, वो है बायो प्रोस्पेक्टिंग। सबसे पहले हम बात करते हैं बायो प्रोस्पेक्टिंग होता क्या है। सब अब जैसे मान लो कोई एक प्लांट है, ठीक है, इस प्लांट से हमें एक प्रोडक्ट मिल रहा है, यानी कोई एक मेडिसिन हमें इससे मिल रही है इस प्लांट से, ठीक है, यानी ये मेडिसिन इसका क्या हो गया, प्रोडक्ट, ठीक। तो अब इस प्रोडक्ट से क्या होगा, इकोनॉमिक बेनिफिट हमें मिलेगा, यानी इकोनॉमिकली जो है वो हमें इससे फ़ायदा हो रहा है, ठीक है। तो अब क्या होगा, इसे कंजर्व किया जाएगा।
ठीक है, ताकि इससे हमें ज़्यादा से ज़्यादा इकोनॉमिक बेनिफिट मिल सके और जिस डिजीज़ को ये के लिए ये बना है उस डिजीज़ से ये फ्री कर दे। ओके, तो इस तरह से ये तो एक प्लांट की बात होगी। ऐसे बहुत सारी रिसोर्सेज जो हमें मिल रहे हैं, जो जिनसे हमें प्रोडक्ट मिल रहा है, चाहे वो प्लांट हो एनिमल हो, जिनसे भी हमें प्रोडक्ट, ऐसा प्रोडक्ट मिल रहा है जिससे हमें इकोनॉमिकली बेनिफिट ज़्यादा हो रहा है, उसको हमें कंजर्व करने की ज़रूरत पड़ रही है। तो यही हो गया आपका बायो पर्सपेक्टिव। ओके, तो यानी क्या है कि जैसे जैसे रिसोर्सेज बढ़ेंगे वैसे वैसे नेशन क्या करेगा, उनको बायो पर्सपेक्टिव में डालता चला जाएगा, सो that कि नेशन को ज़्यादा से ज़्यादा एनॉर्मस लेवल पे बेनिफिट हो सके। सो, बात करेंगे Broadly Utilitarian. अब Broadly Utilitarian में बात करें तो यानी कितने बड़े लेवल पे हमें Biodiversity को कंजर्व करने की ज़रूरत है। क्यों ज़रूरत है? क्योंकि Biodiversity क्या करती है, एक मेजर रोल प्ले करती है बहुत सारी इकोसिस्टम की सर्विसेज प्रोवाइड करने में। ठीक है, तो जिसमें क्या है, जैसे Amazon rain forest, Amazon rain forest क्या करता है, ट्वेंटी परसेंट जो टोटल ऑक्सीजन होती है अर्थ के एटमॉस्फेयर में उसमें कंट्रीब्यूट करता है, यानी free of free of cost जो है वो ये हमें ऑक्सीजन प्रोवाइड कर रहा है, इसके ऊपर कोई भी प्राइस टैग नहीं। और हमें भी पता है कि ऑक्सीजन जो है वो कितनी ज़्यादा ज़रूरी है हमारी लाइफ के लिए। ठीक है, अगर हम नॉर्मल एक ऑक्सीजन सिलेंडर लेने जाएं तो हमें उसकी वैल्यू पता लग जाएगी कि कितना महंगा आता है, और ये ऑक्सीजन हमें नेचर जो है वो फ्री में दे रहा है, जो हमारी लाइफ के लिए बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी है। इसी तरह से पॉलिनेशन जो है कितनी ज़रूरी चीज़ है। अगर इकोसिस्टम जो है इसमें पॉलिनेशन नहीं होगी, ओके, यानी नेचर जो है उसमें फ्लावर्स में, प्लांट्स में पॉलिनेशन नहीं होगी by different pollinating agent like bees, bumble bees, bats वगैरह। ठीक है, अगर ये एजेंट्स नहीं होंगे तो पॉलिनेशन नहीं, और पॉलिनेशन नहीं होगी तो हमें फ्रूट्स, सीड्स ये सब कहाँ से मिलेंगे। सो ये भी एक सर्विस जो है वो नेचर हमें फ्री ऑफ कॉस्ट प्रोवाइड कर रहा है। इसके साथ में ही एस्थेटिक प्लेजर, एस्थेटिक प्लेजर में हम देखते हैं कि डिफरेंट वैरायटी के कलरफुल फ्लावर्स जो हैं वो हमें देखने को मिलते हैं, जिसके ऊपर हमें कोई चार्ज नहीं लगता है। ठीक है, वॉइस जो होती है, स्वीट वॉइस हमें बर्ड्स की सुनने को मिलती है जब हम सुबह उठते हैं, जो हमें फ्री ऑफ कॉस्ट है। ठीक है, जिसके लिए हमें कोई भी प्राइस नहीं देना पड़ रहा है। तो इसका मतलब क्या है कि इस इतनी अच्छी जो Biodiversity जो है वो हमें फ्री ऑफ कॉस्ट मिल रही है, तो फिर हमें भी ज़रूरत बनती है कि उसको हम कंजर्व करें। इसीलिए यहाँ पर क्या हो गया, ब्रॉडली, ब्रॉड लेवल पे जो है वो हमें कंजर्व करने की ज़रूरत है, ताकि ये हमें आगे भी देखने को मिलती रहे। सो अब बात करेंगे Ethical लेवल पे, यानी कि जो हमारे मॉरल वैल्यूज़ हैं, जो हमारे बिलीफ्स हैं, उस लेवल पे हमें Biodiversity को कंजर्व करने की क्या ज़रूरत है। ठीक है, तो उस लेवल में क्या हम देखते हैं कि जितनी भी स्पीशीज़ हैं प्लांट्स की, एनिमल्स की, माइक्रोब्स की, ह्यूमंस के साथ ये भी क्या कर रही हैं, हमारे अर्थ को शेयर करती हैं, हमारे इस प्लानट को शेयर करती हैं। ठीक है, तो इस वजह से भी हमें इनका ध्यान रखना चाहिए। इसके साथ में अगर हम फिलोसफिकली और स्पिरिचुअल भी बात करें तो हमारा, हमें भी ये रियलाइज़ करना चाहिए कि सारी स्पीशीज़, हर स्पीशीज़, चाहे वो प्लांट की हो, एनिमल की हो, उन सब की अपनी एक इंट्रिंसिक वैल्यू है और इस वजह से चाहे उनसे हमें इकोनॉमिकली बेनिफिट हो या ना हो, हमें हमारी ये ड्यूटी बनती है कि हम इनका ध्यान रखें, हम इनकी केयर करें और ये जो बायोलॉजिकल प्रॉपर्टी है ये हम अपनी फ्यूचर जनरेशन्स को आगे पास करें, ठीक है। तो इस वजह से ये हमें क्या करना पड़ेगा, इनको कंजर्व करके रखना पड़ेगा। तो आज की क्लास में इतना ही है स्टूडेंट्स। अगर वीडियो पसंद आए तो लाइक शेयर सब्सक्राइब ज़रूर करें। Thank you for watching.